कई नए प्रयोग किए गए थे और आप लोगों ने देखा भी होगा कि इसमें सबसे बड़ा हम लोगों ने किया था कि बायोमेट्रिक्स पर हम लोगों ने काफ़ी तरजीह दिया था उसको, और उसके कई सार्थक परिणाम भी हम लोगों के आए हैं।
हम्म। बिल्कुल।
अ, कई, अ, मुन्ना भाई जैसे लोग कह रहे हैं कि कई मुन्ना भाई पकड़े गए हैं।
हम्म।
और मैंने पहले भी कई अवसरों पर यह बात कहा है कि हमें अगर सिस्टम में सुधार रखना है, कदाचार मुक्त रखना है इसको, तो, अ, जो कदाचारी जो क्या सोचते हैं और कैसे करते हैं उनसे हमको दो कदम आगे रहना है।
जी। हम्म। जी।
तो आज जो हम लोगों ने जो किया यह परफेक्शन नहीं है, मतलब इसको कभी नहीं कहा जा सकता है कि यह परफेक्ट है, क्योंकि आज जो चीज़ हम लोगों ने किया अगर हम उसमें अगर परिवर्तन या सुधार नहीं करने करेंगे या नहीं सोचेंगे उस दिशा में, तो आने वाले समय में इस पर भी लोग सेंधमारी करने का प्रयास जरूर करेंगे, हो सकता है कि सेंध भी मार लें।
हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी, जी।
तो इसलिए, अ, म, हम लोग व्यवस्था में हमेशा से सुधार करते रहेंगे और आने वाले समय में आप देखेंगे कि कुछ और भी सुधार होंगे।
कुछ और? जी।
इसमें आपने देखा होगा कि इसमें यहाँ से ही हम लोगों ने कई, कई, अ, सेंटर्स पर जो भी थोड़ी बहुत, अ, कोई बातचीत कर रहा है एक दूसरे से या कहीं पर कोई खड़ा को इधर उधर करने की कोशिश कर रहा है, तो यहीं से हम लोग इसको चिन्हित करके बता रहे थे और सेंटर्स के लोग एक्शन ले रहे थे।
जी। हम्म। हम्म।
उसके साथ साथ हम लोगों ने यह भी था, सभी लोग कैमरे की नज़र में हैं, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात थी और सब लोग अपने सही तरीके से सब लोगों ने काम किया।
हम्म। बहुत बड़ी बात है। हम्म, हम्म।
और मैं इसमें एक मीडिया को भी और इसमें अभ्यर्थियों को भी, क्योंकि सबको जब ये पता चल गया कि इतनी, इतनी मतलब, अ, कैमरा के दायरे में सब कोई सब हैं, तो किसी ने भी ज़्यादा प्रयास नहीं किया।
जी, जी। हम्म। जी, जी, जी।
कुछ ऐसे लोग थे जो इसके बावजूद दुस्साहस किए तो पकड़े भी गए।
हम्म। हम्म, हम्म। पकड़े।
हमें सोचना पड़ता है और ये हमारा काम भी है, अगर नहीं सोचेंगे तो हम भी बेवकूफ़ बन जाएंगे फिर।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा सर, अब सवाल उठ रहा है क्योंकि लगातार 8 लाख अभ्यर्थियों ने एग्ज़ाम दिया है, तो सबके जो दिल की धड़कनें हैं वो बढ़ गई हैं और उनके बीच अब घमासान भी चल रहा है Result को लेकर। तो हम ये आपसे जानना चाहेंगे कि नतीजे कब तक आ सकते हैं?
अ, देखिए, मैंने पहले भी बताया है कि मैं नतीजों को एक, अ, फेज़ वाइज दूंगा और सबसे पहले मैं, अ, इलेवन ट्वेल्थ के अभ्यर्थियों को दूंगा, उसके बाद नाइन टेंथ और उसके बाद प्राथमिक के।
जी। जी। ठीक है। जी।
और इसका कारण है, इस सीक्वेंसिंग का कारण ये है कि आपने देखा होगा कि हम लोगों ने जो, अ, आवेदन आमंत्रित किया था उसमें हम लोगों ने स्पष्ट किया हुआ था कि जिसको भी एक नौकरी मिल जाएगी उसका वही नौकरी हम उसको देंगे, दूसरी नौकरी नहीं देंगे।
हम्म, हम्म। हम्म। ठीक है।
क्योंकि हो सकता है कि किसी ने तीसरों, तीनों के लिए अप्लाई किया और तीनों के लिए योग्य हो और तीनों उसमें उसके मेरिट लिस्ट में आ रहा हो, तो स्वाभाविक है कि वो एक ही नौकरी कर पाएगा।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल, जी। जी। बिल्कुल।
और ये आवेदन में हम लोगों ने स्पष्ट कर दिया था कि हम एक ही नौकरी देंगे और जो मिल जाएगा उसी को देंगे।
हम्म। हम्म।
और इसका क्रम जो हमारा है वो सबसे पहले हम उसको इलेवन ट्वेल्थ के लिए देखेंगे और इसीलिए सबसे पहले हम उसी का रिजल्ट निकालेंगे।
हम्म। ठीक है।
तो जो इसमें जिसका चयन हो जाएगा उनको फिर हम नाइन टेंथ में कंसिडर नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और इसी कारण से हम इस तरह से फेजिंग कर रहे हैं कि पहले हम इलेवन ट्वेल्थ का निकालेंगे।
जी। हम्म। तो इलेवन ट्वेल्थ के नतीजे कब तक, एक टेंटेटिव अगर तारीख आप बता सकें।
देखिए, मुझे जहाँ तक लगता है कि eleven twelfth and nine tenth दोनों ही लगभग आगे पीछे पंद्रह के आसपास, पंद्रह सितंबर के आसपास हम लोग, हाँ उम्मीद है।
जी। पंद्रह के आसपास पूरी उम्मीद है कि जी आ सकते हैं। अच्छा सर, लगातार जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि हम लगातार एग्ज़ाम सेंटर्स पर थे। देखिए, बहुत सारे अभ्यर्थियों से हमने बात की, काफ़ी अभ्यर्थी थे जो बड़े गुस्से से एग्ज़ाम सेंटर के बाहर निकल रहे थे, मतलब इतना भड़के हुए थे और साफ-साफ कह रहे थे कि सवाल तो इतना टफ था, इतना टफ था कि क्या बोले, मतलब ऐसा लग रहा था कि आउट ऑफ सिलेबस, और बहुत ने ऐसा बोला कि आउट ऑफ सिलेबस सवाल पूछे गए थे। तो क्या bpsc ने ऐसा किया है?
देखिए, bpsc ने ऐसा कुछ नहीं किया है। सभी प्रश्न जो हैं वो विद इन सिलेबस हैं।
जी।
मुझे स्मरण है कि जैसे प्राथमिक में शायद एक प्रश्न था,
हम्म।
अगर सर्किल का एरिया अगर 40 पाई स्क्वायर है
हम्म।
तो सर्किल के रेडियस के बराबर का स्क्वायर का एरिया क्या होगा।
हम्म।
जब मैंने ये प्रश्न देखा तो मैं भी उछल पड़ा, इसलिए कि मैं समझ गया कि ये प्रश्न तो बिल्कुल ही बच्चों वाला है ज़रूर, लेकिन ये प्रश्न ऐसा है कि एक बारगी में किसी से पूछा जाए तो उसको बहुत दिक्कत होगी, क्योंकि मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि आप भी इसका आंसर जानते हैं या जान सकते हैं, क्योंकि आपने भी वो पढ़ाई किया।
हम्म। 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 कंफ्यूज कर जाएगा। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
यह बेसिक प्राइमरी स्कूल का ही लेवल का मामला है ये।
हम्म।
लेकिन एक बारगी में मैंने कई अच्छे लोगों से भी पूछा, ये सवाल का जवाब नहीं दे पाए, कई तरह तरह के लोग भटकते रहे।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
तो सवाल का जो ये जो स्तर था या सिलेबस की जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल ही एनसीईआरटी के प्राथमिक के हिसाब से, मतलब प्राथमिक का मतलब टेंथ तक का, क्योंकि प्राथमिक के जो अभ्यर्थी थे उनका न्यूनतम योग्यता इंटरमीडिएट था, तो इसलिए हम लोगों ने ये किया था कि हम लोग टेंथ तक का इसमें रखे थे, उसका जो लेवल था, प्रश्न का जो स्टैंडर्ड था वो टेंथ तक का हम लोग रखे थे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और ये टेंथ तक के लिए बिल्कुल है। टेंथ क्या, ये तो प्रश्न जो मैं बता रहा हूँ, उदाहरण दे रहा हूँ, ये तो प्राथमिक का ही है, क्योंकि प्राथमिक के बच्चों बच्चे ही जानते हैं कि पाई आर स्क्वायर होता है सर्किल का।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल, जी, जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
अगर पाई आर स्क्वायर अगर सर्किल का एरिया होता है और फोर्टी पाई स्क्वायर है तो दोनों तरफ से पाई पाई हटा दीजिए तो आर स्क्वायर का वैल्यू इस फोर्टी पाई हो गया, वही आंसर है।
हम्म। ज़बरदस्त।
सर जी।
तो इतना सिंपल था ये सवाल, लेकिन इस सवाल में भी कई लोग भटके ज़रूर होंगे।
जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल सर, और इसीलिए शायद भटके हैं तो इसलिए कह रहे हैं कि क्वेश्चन जो है मतलब अंगूर खट्टे लगे नहीं मिले तो कह दो कि खट्टे हैं।
तो मैंने पहले किसी इंटरव्यू में कहा ही था कि हमारा काम ही है कि हम उन लोगों को कंफ्यूजिंग क्वेश्चन दें ताकि तभी पता चलेगा।
जी। बिल्कुल, तभी तो अच्छे कैंडिडेट्स।
जैसे ये क्वेश्चन देख के मैं बहुत खुश हुआ कि ऐसा क्वेश्चन पूछा है जिस सेटर ने, तो बड़ा अच्छे तरीके से उन्होंने ये क्वेश्चन पूछा है।
जी। हम्म। काफ़ी अच्छे तरीके से, बिल्कुल।
हम्म।
अच्छा सर, एक और सवाल है मेरा कि कट ऑफ क्या आपने कहा है कि अब जिनके जो अंक हैं अगर कम भी अंक आते हैं तो कट ऑफ में भी थोड़ा सा फेर बदल किया जाएगा।
देखिए, हम लोगों ने ये कहा कि अगर हमारी रिक्ति पचहत्तर परसेंट से नहीं भर पाती है तो हम पचहत्तर परसेंट अभ्यर्थियों या पचहत्तर परसेंट रिक्ति दोनों में जो कम है उतना हम लोग ज़रूर भर देंगे।
जी। हम्म।
और उस हिसाब से हम लोग जो कट ऑफ है, जो हमारा क्वालिफाइंग कट ऑफ जो फोर्टी परसेंट जनरल के लिए जैसे है, उसको हम लोग उतना उस हद तक शिथिल करेंगे।
जी। हम्म।
लेकिन ये सुविधा जो हम लोगों ने दिया है, ये हम लोगों ने, क्योंकि हमें मालूम नहीं था कि प्रश्न का स्टैंडर्ड क्या है, अभ्यर्थियों के लिए का क्या स्टैंडर्ड है, ये मुझे भी पता नहीं था।
जी। हम्म। बिल्कुल।
और जैसा मैंने पिछले प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया भी था कि इन्हीं सब कारणों से हम लोगों को इसको सुधार करने की ज़रूरत है कि हम लोग जानते नहीं हैं और सरकार की मंशा है।
जी। हम्म।
वैसे सरकार के ऊपर लोग हमेशा आरोप लगा रहे थे कि सरकार नहीं चाहती है नियुक्ति करना, जबकि इसके ठीक उलट सरकार की मंशा है कि अधिक से अधिक नियुक्ति देना।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। अधिक से अधिक, जी।
और आप इसी कारण से हम लोगों ने कहा कि भाई अगर ऐसी अगर गलत मन लोग बयानबाजी कर रहे हैं, गलत बयानबाजी कर रहे हैं कि भाई सरकार की मंशा ही नहीं है, तो सरकार अपनी मंशा दर्शा रही है कि भाई हम पचहत्तर परसेंट तक का हम भर देंगे।
जैसा लोग कह रहे हैं, जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे नहीं लगता है कि उसके कारण से मुझे जो वर्तमान में कोई शिथिल करने की ज़रूरत है क्वालिफाइंग को, लेकिन ये एक प्रोविज़न किया गया इसलिए कि लोगों को लगे कि हाँ सरकार की मंशा भी है नियुक्ति करने की, हमारी मंशा है नियुक्ति करने की, और अगर बाई चांस कोई ऐसे मामले में अगर नहीं भर पाते हैं तो हम रिलैक्स करने के लिए तैयार हैं।
हम्म। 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 जी। नहीं भरती है सेवेंटी फाइव परसेंट, जी। तैयार है।
और ये बात आपने देखा होगा कि अभी हमारे जो नाइन टेंथ या एलेवन ट्वेल्थ में हमें जो स्मरण है कि उसमें चार पेपर जो नाइन टेंथ में है और तीन पेपर एलेवन ट्वेल्थ में ऐसे हैं, उनको छोड़ करके मतलब बाकी जितने पेपर्स ऐसे हैं उसमें अभ्यर्थियों की संख्या रिक्तियों से कम है।
हम्म। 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 जी। हम्म।
तो स्वाभाविक है कि उसमें जो भी क्वालिफाइंग मार्क्स ले आएंगे वो पास कर गए, मतलब उनका हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल, उनका हो जाएगा।
तो उसमें हमें इसीलिए आपने देखा भी होगा कि हमारे प्रश्न पत्र के जो स्टैंडर्ड थे वो अभ्यर्थियों की संख्या, संभावित संख्या को ध्यान में रख करके ही किया गया था।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
और इसलिए कई बार लोग जैसे बोल रहे थे कि खास करके जैसा मुझे स्मरण है कि शायद वो अंग्रेजी विषय था या कोई अंग्रेजी का पेपर था, किसी और का पेपर था, लोग कह रहे थे क्या कि उसमें आ, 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 इसके लिटरेचर पर प्रश्न नहीं है और सिर्फ ग्रामर पर प्रश्न है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। ग्रामर जी।
तो पहली बात तो जो अभ्यर्थी जो इस तरह से अपनी अपने विचारों को रखते हैं, विचारों को रखने में कोई गलती नहीं है, लेकिन उनको ये समझना चाहिए कि जो आयोग उनका चयन करने जा रहा है,
हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म।
उस आयोग के जो अपने विशेषज्ञ हैं उनसे ज़्यादा ज्ञानी वो तो नहीं है।
हम्म। बिल्कुल जी।
अगर उतने ही ज्ञानी होते तो शायद वो आयोग के विशेषज्ञ ही बन जाते।
हम्म हम्म हम्म।
तो उनको समझना चाहिए कि जो जो विशेषज्ञों ने जो बनाया है उसको कई चीज़ों को सोच समझ करके ही बनाया है, इसलिए उस पर टीका टिप्पणी से उनको बचना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म। बचना चाहिए।
अब वो विषय जब आप देखेंगे तो अभ्यर्थियों की संख्या जो है वो रिक्ति से कम है।
हम्म। जी।
ऐसी स्थिति में हम कोई बहुत ही कठोर प्रश्न पूछ करके हमें क्या लाभ मिलेगा?
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सर।
हमें तो देखना है कि वो अभ्यर्थी जो है वो इतनी दक्षता रखता है वो कि वो बच्चों को पढ़ा सके।
हम्म। पढ़ा सके।
बाकी अगर उसका ज्ञान अगर थोड़ा कम भी है तो उनमें अगर ये टैलेंट है और करके आए हैं तो वो पढ़ा सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
तो हमको उनका मिनिमम क्वालिफिकेशन, हमको योग्यता को, दक्षता को देखना परखना है।
जांचना है। जी। हम्म।
अब अगर कोई ये बात कहता है कि भाई हमने तो बहुत पढ़ लिया, मैंने मैंने जो पढ़ा बेकार चला गया, तो कोई भी पढ़ाई जो है बेकार कैसे जाएगा?
हम्म। बेकार चला गया जी। कभी बिल्कुल जी।
तब तो यही वाली बात हो गई कि जब कभी लोग अपना जीवन बीमा करते हैं और जिंदा रह गए तो बाद में बोलेंगे अरे हम ना तो बेकार हो गया जीवन बीमा, तो क्या उनको मर जाना चाहिए था तभी उसका सार्थक परिणाम निकलता है।
हम्म। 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 जी बिल्कुल। हम्म।
तो कुछ हद तक इसी यही बात है कि अगर कोई पढ़ाई कर लिया, नेचुरली आप ज़्यादा पढ़ेंगे, और इसी कारण से हम लोगों ने कभी भी उसका ब्रेकअप नहीं बताया कि हम किस विषय में कितना हम प्रश्न पूछेंगे, और कभी नहीं बताते हैं, बताना चाहिए भी नहीं।
हम्म। कितना बिल्कुल जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
हम क्यों बताएं कि आपको आपसे हम सिर्फ पाँच क्वेश्चन इसका पूछेंगे, दस क्वेश्चन उसका पूछेंगे, ऐसा कोई फिक्स्ड है भी नहीं।
हम्म। बिल्कुल जी।
आपको पूरा पढ़ना है, हम कहीं से भी पाँच क्वेश्चन पूछ लेंगे।
पूरा पढ़ना है। बिल्कुल, और नॉलेज कभी ज़ाया नहीं जाती।
बिल्कुल, और आपको तो पढ़ाना है, आप तो सरकारी पदाधिकारी के, के जैसा नहीं है कि आपने जो पढ़ा उसका उपयोग कम आएगा।
बिल्कुल आपको पढ़ाना है। हम्म। हम्म।
आपको, आपने तो जो पढ़ा उसको डेली आपका उपयोग है। अब तो दूसरे ही दिन आप जब पढ़ाने जब जाएंगे तो अपने बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे?
बिल्कुल। हम्म। सही बात।
इसलिए ज्ञान कभी बेकार नहीं जाएगा, मेहनत कभी बेकार नहीं जाता है, और इसलिए कोई इस तरह के गलत टिपका टिप्पणी करने से उनको बचना चाहिए।
हम्म। बचना चाहिए। सर अब तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी स्टार्ट होने वाली है सितंबर में।
बिल्कुल, हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने जा रहा है।
जी।
और हम चार तारीख से हम लोग करने जाएंगे और आपने देखा होगा इसके हमारे आयोग के वेबसाइट पर भी आ चुका है।
हम्म हम्म। हम्म जी।
एक तारीख से हम उनका दिव्यांगता सर्टिफिकेट का मतलब की जांच के लिए हम लोग मेडिकल बोर्ड भी जो है वो भी बैठेगी, वो गृह जिला में ही होगा।
हम्म। अच्छा। जी जी जी। अच्छा सर, एक दो और डाउट्स हैं जो झटपट आपसे क्लियर करना चाहते हैं कि बहुत सारे बायोमेट्रिक में इश्यूज थे जिसकी वजह से हमने देखा कि कई बार वहाँ पर लोग बोल भी रहे थे, ये बार बार कह रहे थे कि हम बायोमेट्रिक में जो है दिक्कत था, अब हम क्या कर सकते हैं, तो वैसे लोगों को।
देखिए, बायोमेट्रिक एक एक बोलचाल की भाषा बन गई है, लेकिन एक्चुअली वो बायोमेट्रिक में प्रॉब्लम नहीं था।
हम्म।
वो प्रॉब्लम था एडमिट कार्ड के क्यूआर कोड के स्कैनिंग में।
अच्छा।
और क्यूआर कोड का जो स्कैनिंग जो हो रहा था उस कई कारणों से वो स्कैनिंग फेल कर रहा था। उसमें एक कारण यह भी हो सकता है कि अभ्यर्थी ने जो प्रिंट आउट लिया वो क्यूआर कोड उसका ठीक ठीक से आया नहीं।
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल जी।
अब ठीक से नहीं आया, उसने अपने फोल्ड करके मोड़ करके अपने साथ लेकर के एडमिट करना चलिए वो एक एक ए फोर साइज़ का प्रिंट में निकाला होगा तो वो उसको तो लेकर नहीं आया होगा, मोड़ करके लाया होगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल। जी जी जी।
मोड़ने में क्यूआर कोड मुड़ गया होगा या प्रिंटर ठीक से नहीं होगा, इंक नहीं ठीक से आया होगा।
जिसके जी। हम्म।
कई कारण ऐसे हो सकते हैं जिसके कारण से क्यूआर कोड का रीडिंग ठीक से नहीं होता, मतलब स्कैनिंग नहीं हो पा रहा था क्यूआर कोड का।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसमें जो अभ्यर्थी का रोल नंबर भी है, तो जहाँ भी क्यूआर कोड का जब स्कैनिंग नहीं हो पा रहा था वहाँ पर रोल नंबर डाल करके हमारा पर्पस क्या था, हमारा पर्पस ये था कि हम उसका क्यूआर कोड से स्कैनिंग करके या तो हम उसका डेटा को ले लें या उसके रोल नंबर को डाल करके उसके डेटा को ले लें।
बिल्कुल। हम्म। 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 ले लें जी। बिल्कुल।
दोनों ही स्थिति में हमको जो बैकएंड में हमारे पास जो डेटा था उसका, वो डेटा को रिट्रीव करने, करना था कि वो वही व्यक्ति है कि नहीं, वही अभ्यर्थी है कि नहीं है, उसका फोटो से मिलान हो रहा है कि नहीं हो रहा, वो करना था।
हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो जो एडमिट कार्ड में क्यूआर कोड का जहाँ जहाँ स्कैनिंग नहीं हो पाया वहाँ वहाँ उसके रोल नंबर को एंटर करके उसके डेटा को ले लिया गया और उसके हिसाब से उसकी पहचान करके उसको प्रवेश की अनुमति दी।
हम्म। रोल नंबर। जी। जी। यानी कि अब उन्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है।
कोई ज़रूरत नहीं है।
चलिए।